मेरू नाम कविता कौशिक छे मेरू घौर बेल्जिन माच छे वड़ा काम फ्यून लटियात वैद किकी ओंडी मनुमा ओंडी मनुमा हेलो नमस्ते मेरू नौच रोहित्र पाठी और आप सभी लोगों को स्वागाच्च तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को थैंक्स बोलूगा क्योंकि जो मेरा पिछला व्लॉग था जिसका टाइटल था एक छोटी सी कोशिश अपने पहाड और पहाडी बोली के लिए उसको आपने इतना ज़्यादा प्यार दिया में को इतना ज़्यादा सपोर्ट किया तो थ वीडियो एंड होगा तो इसके बाद जो एंडी स्क्रीन आईगी उसके बाद मैं वहाँ पे वो लिंक दे दूँगा तो आप वहाँ से देख सकते हैं तो जी आप बात करते हैं आज की कहानी की तो जी मैंने जो मेरे नौन उत्राखंडी फ्रेंड हैं जैसे कि कोई आसाम से है कोई पंजाब से है साउथ इंडियन और फॉरेनर तो इन लोगों को मैंने अपने जो उत्राखंड में बोली जाने वाली है गडवाली उसके बारे में बताया है क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये तो पता है उत्राखंड ब्यूटिफुल है उत्राखंड में पहाड है बहुत कम लोगों को यह पता है कि उत्राखंड में बोलियां बोली जाती हैं जैसे कि कुमावनी, गडवाली, तो जैसे कि हम गडवाली हैं तो हमने उन्हें गडवाली के बारे में बताया और उन्हें गडवाली बोलनी सिखाई, प्लस थोड़े बहुत जो गडवाली गाने ह मैंने उन्हें वो भी से को इस व्लॉग में देखने को मिलेगा कि वो लोग कैसे गड़वाली बोल रहे हैं और कैसे उन्हें गड़वाली गाना गाया है तो लेट नहीं करते हैं वीडियो की तरफ चलते हैं देखिए जी नमस्कार मेरो नो काविशुदी चा मेरो घर असाम के नोगा विस्टिक मच चा गड़वाली बहुत ही बड़ सुन्दर जगा चा मैं एक गड़वाली गाना गाना चाहूंगी गंगी होने से माफ कीजिएगा प्रीय और ईखिके वणन्दी यू नुमन्मा तेरो मेरो साथ चैयों पहला चैनम्मा तेरो मेरो साथ चैयों पहला चैनम्मा पहाड के बारे में मैं क्या ही बोलू पस पहाड को सोचती हूँ तो इतना ही आदाता है कि उसन पहाड का क्या कहना की बारू महिने यहां मौसं जाड़ों का क्या कहना की बारू महिने यहां मौसं जाड़ों का धन्यवाद हुए नमस्कार, मेरु ना मोहिनी च, मेरु गार मेरेट में च, गणवाल बहुत संदर च, और वहां की गणवाली बुल बहुत प्यारी च, मैं चल्द ही पूरी गणवाली सीखन चान्दी चुँ, धन्यवाद वणकम, मेरु ना मदनायकंची, मेरु गर, खन्याकुमारी तमिल नाडु माच्छी, तो मेन एक गडवाली गाना सीखी छे, अब में आपते गाना सुनाहुँ फ्यू नटीयात वैद की की ओंधी मनमा, ओंधी मनमा तेरों मर सात च, यो पहलनाद नमस्ते, मेरु ना चाता चुए, मेरु घुर बिहार मेज़ा, मै ते भहार गधारी लो क्बहात पसंची क्योंकि पहारी लोग बहाँ स्वीट और डाउन टू अर्थ होंदा चे सुरेली ते रूजी आलागी गें तेरी राटे ली मुकडी मा अहाँ पक्किसी रहा है क्यों मैं पहुंची ते डुकुमा उगडे मा धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मेरू नौम हिमान्सुच मेरू गाउं उत्तर प्रदेश मच्च मैं आप लोग सम्ड़ी एक गलवाली गाना गान चौनुचा भलू लगदू भनू नी तेरू मट मटू हेटोनू ए भन लगदू भलू लगदू भलू नी तेरू मटू मटू हेटोनू ए भन लगदू हेरोडू एतर हेटोडू पैतर हरेकेणू फरेकेणू हा भन लगदू भन लगदू नमस्ते मेरू नो कारण चा मेरू घर बल्जिन माच चा और क्या हल चिन आप लोगों का कमन बोक्स मा बाठावा धन्यवाद इफ यू लाइक रवीडियो प्लीज शेर और सिस्क्राइब और फॉलो रोहित रिपाथी व्लोग्स तो आप लोगों को यहां तक वीडियो पसंद आ रही होगी अगर आ रही है तो लाइक कर सकते हैं और अगर नहीं आ रही है तो डिस्लाइक भी कर सकते हैं तो जी अब कहानी में एंट्री होती है इनकी चंदरमुखी चोटाला उफ कविता कौशिक जी की तो जी हमारा इनसे मिलना होता है और जैसे ही हमें मिली तो हमने इने भी गड़वाली के बारे में बताया और थोड़ी बहुत गड़वाली सिखाई इनने और इनसे भी तो आप लोग को मेरी ये कोशिश पसंद आई होगी तो अब मुझे आप लोग से एक इंपोर्टन बात करनी है तो जैसे कि जो हमारी गड़वाली बोली है ये धीरे धीरे लुपत होती जा रही है क्योंकि यार जो उत्राखंड के बहुत सारे लोग है वही ये बोलना पसं नहीं कर रहे हैं मुझे नहीं पता क्यों और मैं यह नहीं चाहता कि हमारी ये बोली लुपत हो जाए तो जी मैं यह चाहता हूं कि जो हमारी गड़वाली बोली है इसके बारे में सब लोग जाने मैं इस गड़वाली बोली को सब लोगों तक पहुचाना चाहता हूं और आ पता चले को ढगडवाली बरे में पता चले अज चरकिनल को अगर सब्सक्राइब का है तो बो की अची़ का्टोर्म ए वीडियो गोड़ कर सकते है जो हमारा पिछले वाला वीडियो फिजय schमें वाले सUёт Кरीबं चाहर पानसो लेकिज तो भी पालग आ और बस इतना ही So as always this is Rohitri Padhi signing off Thanks for watching I'll see in the next one Take a very special care of yourself Jai Hind, Jai Bharat, Jai Udrakhand